हेलो दोस्तों नमस्कार। तो हम लोग देखने जा हम लोग देख रहे थे आपका पॉलिटी में आपको चैप्टर नंबर आज देख रहे हैं आपका चैप्टर नंबर तेरह है, फेडरल सिस्टम के बारे में बात करेंगे कि what is the federal system and how to work the federal system and what is the relevance of the federal system in the Indian democratic system. Okay, चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं इसका। <clears throat> तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे, पहले हम लोग देख लेते हैं कि यह क्या है। तो आपका सब्जेक्ट हो गया, यह पॉलिटी का हो गया, यह पेन ढंग से चल नहीं रहा है, अरे भैया चल ले यार, ठीक है। तो ये जो है सो आपका पॉलिटी का सब्जेक्ट हो गया और पॉलिटी के सब्जेक्ट में आपका चैप्टर नंबर हो गया आपको तेरह हो गया, federal system, federal system. Okay, this is the chapter number thirteen and book is the M Laxmikanth. This is the famous book for the every aspirant of the UPSC, PSC and even at SSC. Okay, अगर आपको यह बुक आपको हमारा लेक्चर पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पसंद आता है तो, नहीं पसंद आता है तो बिल्कुल डिसलाइक कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर आपका हमें क्यों नहीं पसंद आया। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ देखेंगे कि what is the federal system. भाई ये तो बहुत दिक्कत है, ऐसे काम नहीं चलेगा, चलो अलग करें इनको। What is the federal system, आपका फेडरल सिस्टम क्या है, अगर हम इसके बारे में बात करें आपसे तो फेडरल सिस्टम के <clears throat> बारे में अगर देखा जाए तो यह जो है सो पावर का डिवीजन है। याद रखिएगा यह क्या है, पावर का डिवीजन है। तो पावर का डिवीजन किसके किसके बीच में है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में पावर का डिवीजन है। और यह डिवीजन कौन किया है, तो यह डिवीजन कर रहा है आपका constitution of India, constitution of India. यह डिवीजन कौन कर रहा है, तो यह डिवीजन जो कर रहा है वह भारत का संविधान ही यह डिवीजन कर रहा है। कैसे, तो आपको पता होना चाहिए, यह जो है सो आपको सेंट्रल का लिस्ट हो गया कि सेंट्रल लिस्ट मतलब कि सेंट्रल इस जगह पे कानून बनाएगा, और यह जो है सो आपका स्टेट लिस्ट हो गया, और यह जो है सो कॉन्करेंट लिस्ट हो गया।
Okay, there is the three list, central list, state list and the concurrent list. Okay, अब यहाँ पे ये कहाँ पे मेंशन है भाई? अगर आप सर इसके बारे में बात कर रहे हैं तो यह संविधान में ही मेंशन है भाई। यह जो है आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में इसके बारे में बात कर दी गई है। तो अब यहाँ पे जो फेडरल सिस्टम है, फेडरल सिस्टम में जैसे पावर का डिवीजन हो रहा है, central government, state government, constitution of India इसके बारे में गवाही दे रहा है कि ये तीन लिस्ट हो गए। तो यह तीन लिस्ट या ऐसा करने का मतलब क्या है? तो इसका ऐसा करने का मतलब ये है कि रीजनल डाइवर्सिटी है, स्टेट की अपनी इज्जत है कि हमें भी सरकार में शामिल किया जाए, हमें अपने जगह पे हमारे हिसाब से रूल करने दिया जाए, और ऐसा संविधान जैसे रिकॉग्नाइज करता है तभी जाकर सिक्योरिटी और यूनिटी और, और इंटीग्रिटी आ पाएगी, नहीं तो नहीं आ पाएगी। इसलिए इस सिस्टम को लेके आया गया। चलिए हम लोग अब इसके बारे में आपकी किताब क्या कहता है उसके बारे में यहाँ पे थोड़ा बात कर लेते हैं। ओके, तो जो आपका यहाँ पे फेडरल सिस्टम है, अगर हम उसके बारे में बात करें तो यहाँ पे है, तो यहाँ पे कहा गया है कि सिस्टम के बारे में बात किया गया है। गवर्नमेंट में जो सिस्टम है वह दो तरीके का सिस्टम है। तो यहाँ पे आपको एक हो गया आपको <clears throat> फेडरल मॉडल और दूसरा हो गया यूनिटरी मॉडल। फेडरल मॉडल और यूनिटरी मॉडल। फेडरल मॉडल में पावर का डिवीजन हो जाता है। पावर का डिवीजन जो है सो किसके किसके बीच में? सेंटर और स्टेट के बीच में। और यूनिटरी वाले में जो है सो पावर कंसंट्रेट रहता है, पावर कंसंट्रेशन है और सम पावर दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑटोनोमी लेस ऑटोनोमस है और ये जो है सो मोर ऑटोनोमस है क्योंकि इसके पास ज़्यादा पावर है। तो ये चीज़ें का हमें ध्यान रखना है कि ये एक्चुअल में हो क्या रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको <clears throat> आ, ये जो है सो नेशनल गवर्नमेंट हो जाता है, ये रीजनल गवर्नमेंट हो जाता है। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से इस चीज़ को डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं भारत देश में हमारा कौन सा चल रहा है, तो भारत देश में हमारा ये वाला सिस्टम चल रहा है। और अगर आप यहाँ पे जाएंगे, जैसे चाइना में जाएंगे या रसिया में जाएंगे, तो इस टाइप के सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर हो गया। अब यहाँ पे <clears throat> जो फेडरल वर्ड है उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लें।
जो फेडरल वर्ड है यह जो है आपको कहाँ से आया है, तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो आपको फोएडस, ठीक है, यह जो है सो फोएडस वर्ड से आया है। और फोएडस वर्ड जो है सो एक लैटिन लैटिन सब वर्ड है, यह एक आपका लैटिन वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ट्रीटी या एग्रीमेंट। तो आप देखिएगा यूएसए में पहले आपको टोटल कितने स्टेट थे, तेरह थे, अब के डेट में पचास हो गए हैं। तो इनके बीच में एग्रीमेंट है, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है भाई। इंडिया में कोई एग्रीमेंट वगैरह नहीं है, जब चाहता है सेंटर तोड़ देता है स्टेट को, लेकिन पावर ज़रूर दिया हुआ है। तब हम थोड़ा सा देखेंगे आपका फेडरल और यूनिटरी गवर्नमेंट के बीच में डिफरेंस को। What is the difference between the federal and unitary government. तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं आपका यह जो है सो फेडरल हो गया और यह यूनिटरी हो गया। Okay, this is the federal and this one is the unitary government. Now तो यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो यहाँ ड्यूअल मॉडल हो गया। ड्यूअल मॉडल कैसे हो गया, एक सेंटर में है और दूसरा स्टेट में है, और यहाँ पे सिंगल मॉडल हो गया, एक ही है भाई, वही जो है सो पावर भले दे दिया है लेकिन है तो एक ही, ठीक है, पावर तो उसी के पास में है, सेंटर के पास में ही है। और यहाँ पे जो है सो आपको रिटर्न हो सकता है, जैसे आपको यूएसए में है, यहाँ पे रिटर्न हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिटर्न या नॉन रिटर्न की अगर बात आती है, रिटर्न रहता है तो ज़्यादा क्लैरिटी रहती है मैटर में, और नॉन रिटर्न रहता है तो दिक्कत होती है। तीसरा है यहाँ पे <clears throat> division है, पावर का डिवीजन है, पावर डिवाइड किया गया है, और यहाँ पे डिवीजन नहीं है, तभी तो ये आपको यूनिटरी है। डिवीजन हो जाए तो फिर मतलब क्या होता है, फेडरल में ही आ जाएगा ना, ठीक है, ये क्लियर हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे कि यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सुप्रीम बॉडी, सुप्रीम कौन है, कॉन्स्टिट्यूशन है। C O N S T N लिखते हैं तो आप समझिए कॉन्स्टिट्यूशन है। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम नहीं है, इस चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा। अगर कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम हो तो क्या बात है फिर, ठीक है, तो यहाँ पे समझना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे कहीं कहीं पे भी है, जैसे आपको जापान में सुप्रीम है और ब्रिटेन में नहीं है, ठीक है, तो ये अलग अलग है। जैसे आप यहाँ पे देखिएगा तो जापान में है, जापान में यस है और नो आपको ब्रिटिश में है, ब्रिटेन में। ये जो है सो आपको यहाँ पे इस पॉइंट को हमें ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन जो है सो रिजिड हो गया।
और यहाँ पे मैं रिजिड भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। आपको ये नीचे दिख रहा है, हाँ ठीक है, तो रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन हो गया। नहीं आपको जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पे आपको इंडिपेंडेंट जुडिशरी, और यहाँ पे हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। क्रॉस करना मतलब नहीं होगा और ओके करना मतलब होगा, ठीक है। और बाई कैमरल आपको दिख रहा है इधर नीचे, हाँ चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं आपको सेवन नंबर लिख देते हैं आपको बाई कैमरल, यहाँ पे आपको बाई कैमरल हो गया, और यहाँ पे हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इससे हमें मतलब नहीं है, ये वाले को छोड़ दीजिए क्योंकि इसमें कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, इसमें फिक्स पैटर्न है। ड्यूअल मॉडल हो गया, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, पावर का डिवीजन हो गया, सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, इंडिपेंडेंट जुडिशरी हो गया, अब बाई कैमरल हो गया। तो ये आपसे यही पूछता है, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ चुका है, IAS में पूछ चुका है, पीसीएस में पूछ चुका है कि फेडरल मॉडल का जो है सो फीचर्स बताइए। तो फीचर्स में आपको dual model of the government, written constitution हो गया, पावर का डिवीजन हो गया, सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, इंडिपेंडेंट जुडिशरी और बाई कैमरलिज्म हो गया। इसको याद कर लीजिएगा, ये सात पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर बार कहीं ना कहीं से घुमा के भी पूछेगा ना तो आपको दिक्कत हो जाएगा। आगे हम लोग अब बात करेंगे यहाँ पे आपका <clears throat> वह यह पॉइंट है आपका कि जो आपका फेडरल या फेडरेशन है यह आया कहाँ से है। वी आर टॉकिंग अबाउट कि फेडरल या फेडरेशन आपको आया कहाँ से है। अगर हम इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं तो फेडरल या फेडरेशन की बात किया जाए तो <clears throat> मान लीजिए कि आपका यहाँ पे बहुत सारे स्टेट आपको एक साथ मिल गए, ये यूएसए में हुआ, तो यहाँ पे integration of the state, okay, यहाँ पे स्टेट का इंटीग्रेशन हुआ, डेट is the एक मॉडल हुआ कि आपका इस तरह से यह फेडरेशन आया हुआ है। या कई बार डिसइंटीग्रेशन, एक बड़ा स्टेट था टूट गया, पावर का डिवीजन हो गया, तो इस तरह से आपको इंटीग्रेशन या डिसइंटीग्रेशन की बात कर सकते हैं। जैसे अमेरिकन रिवॉल्यूशन में सत्रह सौ पचहत्तर से बिरासी तिरासी तक चलता है और सत्रह सौ आपको यहाँ पे तेरह से आपको पचास हो जाता है। वैसे ही आपको ऐसा चीज़ें आपको कहाँ देखने को मिलता है, तो ऐसा जो है सो आपको कनाडा में देखने को मिलता है। भारत के संदर्भ में अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा, तो भारत के संबंध में हमें इंडिया एक फेडरल मॉडल है, इंडिया एक फेडरल मॉडल है, आप इससे एग्री करते होंगे हंड्रेड परसेंट। लेकिन दिक्कत क्या है यहाँ पे कि स्टेट जो है आपका नो एस्टेटिक, एस्टेटिक नहीं है, स्टेट को जो है सो यहाँ पे <clears throat> centre मॉडिफाई कर देता है आपको नेम्स को, एरिया को या बाउंड्री को, बट जो नया स्टेट बनेगा वह फेडरल का नेचर का ही होगा, उसको वही पावर प्रोवाइड होगा। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो यह जो है सो भारत का अपना मॉडल हो गया, ठीक है। यह जो है सो एक तरह से कहा जाए तो अपने आप में यूनिक मॉडल है, ठीक है। और अमेरिकन या कनाडियन मॉडल, और हम लोग जो है सो यहाँ पे <clears throat> जो है सो आपको मोर प्रीफर सेंट्रल मॉडल, ये सी है सेंट्रल मॉडल, जबकि यूएसए जो है सो आपको मोर फेडरल है। तो हमारा जो है ये सेंट्रल मॉडल जो है सो हम लोग कनाडा मॉडल को फॉलो करते हैं, ठीक है। यूएसए मॉडल को फॉलो नहीं करते हैं क्योंकि वो है जो कुछ ज़्यादा ही वो है सेंट्रलाइज्ड है, ओके। तो हम लोग जैसे कनाडियन मॉडल को फॉलो करते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग <clears throat> और नेक्स्ट पॉइंट को देखेंगे यहाँ पे कि फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, federal features of the constitution. Bharat के कॉन्स्टिट्यूशन में फेडरल क्यों कहा जा रहा है, इसके पीछे का राज क्या है, अब उसको उससे पर्दा उठाने जा रहे हैं हम लोग कि features of the federal constitution, okay, features of federal constitution. Federal constitution के फीचर्स क्या-क्या हैं, अब हम लोग इस पॉइंट पे बात करेंगे, ओके। चलिए शुरुआत करते हैं। <clears throat> व्हाट इज़ द फीचर्स. तो सबसे पहला यहाँ पे है कि आपका ड्यूअल पॉलिटी हो गया। ड्यूअल पॉलिटी कहने का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि आपका एक तो सेंटर की पॉलिटी अपनी अलग चलती है और दूसरा स्टेट की पॉलिटी अपना अलग चलती है। तो यहाँ पे दो पॉलिटी चल रही है, एक तो सेंटर की, दूसरी स्टेट की हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> आपको एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा कि सेंटर जो है सो अपना जो अलग-अलग, जैसे यहाँ पे ये है, जैसे जो उसका सेंट्रल लिस्ट है उसके हिसाब से काम कर रहा है, और स्टेट जो है सो स्टेट लिस्ट के हिसाब से काम कर रहा है। और यह लिस्ट का डिवीज़न कौन करता है? तो भारत का संविधान करता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। दूसरा चीज़ हम लोगों ने देखा था कि मॉडल में आपको written nature of the constitution, तो भारत का संविधान जो है सो एक आपका रिटर्न मॉडल है, ठीक है। तो इसके हिसाब से यहाँ पे काम किया जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट जो है आपका यहाँ पे written nature of the constitution हो गया आपका। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट आपका हो गया यहाँ पे कि पावर का डिवीज़न किया गया है। तो डिवीज़न ऑफ पावर है यहाँ पे आपको सेंट्रल लिस्ट हो गया, उसके बाद में यहाँ पे स्टेट लिस्ट हो गया और फिर कॉन्करेंट लिस्ट हो गया, ठीक है। तो सेंट्रल लिस्ट में जो है सो आज के डेट में आपको सिक्सटी सिक्स हो गया है, तो फिफ्टी नाइन से सिक्सटी सिक्स हुआ है यहाँ पे, पहले फिफ्टी नाइन था अब बढ़ के सिक्सटी सिक्स हो गया। और स्टेट लिस्ट में कितना है आज के डेट में, तो यहाँ पे जैसे आपको <clears throat> सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको सब यूनियन लिस्ट में जैसे नाइन्टी एट सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, नाइन्टी एट सब्जेक्ट हो गया यहाँ पे, यहाँ पे टोटल नाइन्टी एट हो गया। और स्टेट लिस्ट की अगर हम बात करते हैं तो स्टेट लिस्ट में हमारा हो गया फिफ्टी नाइन सब्जेक्ट हो गया, <clears throat> फिफ्टी नाइन हो गया। और कंकरेंट लिस्ट की बात करते हैं तो ये मेरे ख्याल से फिफ्टी टू होना चाहिए, पहले फोर्टी फोर्टी सेवन था, ठीक है, फोर्टी सेवन से फिफ्टी टू हुआ है। तो ये हो गया आपका, जो आपका नेक्स्ट पॉइंट हो गया यहाँ पे, वह क्या होगा, तो यहाँ होगा आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सुप्रीम है, वही जो हम लोगों ने शुरू में देखा था कि क्या क्या फीचर्स होते हैं। सुप्रीम आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, ठीक है। और यह जो है सो आपको फेडरल फीचर बेसिक स्ट्रक्चर में भी आता है according to the Supreme Court judgement. उसके बाद में हमारा जो है सो सुप्रीम हो गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उसके बाद में रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन भी है यह, क्योंकि बार बार चेंज नहीं करेंगे, बार बार चेंज करेंगे तो दिक्कत हो जाएगा, फेडरल मॉडल एग्जिस्ट ही नहीं करेगा अगर बार बार चेंज करेंगे आप तो, तो रिजिड हो गया। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इंडिपेंडेंट जुडिशरी हो गया। जुडिशरी आपका इंडिपेंडेंट रहेगा तब सेंट्रल स्टेट में अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो उसको ईजी वे में सॉल्व कर पाएगा। उसके बाद जो है सो बाई कैमरलिज्म तो हम लोगों ने देखा ही था। बाई कैमरलिज्म कहने का मतलब यहाँ पे है कि जो है सो आपको <clears throat> लोअर हाउस जो होगा, लोअर हाउस पब्लिक को रिप्रेजेंट करेगा और अपर हाउस जो है सो स्टेट को रिप्रेजेंट करेगा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, बार बार यहाँ पे क्वेश्चन आस हो सकता है आपसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे देखेंगे unitary features of the constitution की बात करते हैं। तो फेडरल भी है हमारा जो है सो और यूनिटरी है, उसके बीच में ब्लेंडिंग है एक शानदार सा कि <clears throat> इसको कैसे अरेंजमेंट किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे आपका कि यूनिटरी फीचर्स के बारे में। चलिए, Unitary features of the constitution of India की बात करते हैं यहाँ पे, तो <clears throat> क्योंकि हम लोग जो है सो कनाडियन मॉडल को फॉलो करते हैं तो हमारा सेंटर स्ट्रॉन्ग रहेगा। और जब यहाँ पे सेंट्रल स्ट्रॉन्ग है तो इसका मतलब क्या हुआ, सेंट्रल स्ट्रॉन्ग है तो हमारे देश में यूनिटी और इंटीग्रिटी बनी रहेगी, यूनिटी बनी रहेगी। तो पहला हमारे यहाँ पे जो है सो यूनिटरी फीचर्स हो गया भारत देश का कि सेंट्रल स्ट्रॉन्ग है, उसको ज़्यादा पावर दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे स्टेट जो है सो परमानेंट नहीं है, स्टेट यहाँ पे आपका परमानेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला है कि सेंटर स्ट्रॉन्ग हो गया, दूसरा स्टेट परमानेंट नहीं है क्योंकि जब भी चाहता है सेंटर तो उसको तोड़ सकता है, ठीक है। उसके बाद में आपको सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात किया गया है कि भारत देश में जो है सो सेंटर हो या स्टेट हो, there is the one constitution, single constitution. Centre हो या स्टेट हो, सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन के बाद, ताकि हारमोनी बनी रहे, हारमोनी बने। जबकि यूएसए में ऐसा नहीं पाया जाएगा, स्टेट का अपना अलग कॉन्स्टिट्यूशन है और सेंटर का अपना अलग कॉन्स्टिट्यूशन है। उसके बाद में हमारा जो है सो आपको, अ, ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन है, समझ लीजिए। ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन कहने का मतलब, अ, टाइम के साथ में एज रिक्वायर्ड चेंज हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका जो होगा यहाँ पे <clears throat> कि आपको ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया होगा, यहाँ पे सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो गया, ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो गया। नेक्स्ट पॉइंट आपको जो होगा, <clears throat> अ, no equality of state to representation in the parliament. तो यहाँ पे इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं है स्टेट का। जैसे आप अगर यूएसए में देखेंगे तो यहाँ पे आपको पचास इंटू दो है तो हंड्रेड सीट है उनके जो है सो अपर हाउस में, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। यूपी का कुछ और सीट है और सिक्किम का देखिएगा तो एक सीट होगा उसका, और इनका मान लीजिए कि चालीस है जो भी है। तो हमारे यहाँ इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जबकि यूएसए में इक्वल रिप्रेजेंटेशन है। इसके बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आपका हो गया यहाँ पे <clears throat> emergency provision.
तो जो इमरजेंसी प्रोविज़न की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे इमरजेंसी प्रोविज़न में जो है सो आपको फेडरल से, से यह यूनिटरी में कन्वर्ट हो जाता है ऑटोमेटिक विदाउट कॉन्स्टिट्यूशन अरेंजमेंट। इसीलिए कहा जाता है कि भारत का संविधान एक यूनिक कॉन्स्टिट्यूशन है वर्ल्ड में, क्योंकि ऐसा किसी भी संविधान में इस टाइप की व्यवस्था नहीं दी गई है जिस टाइप की व्यवस्था यहाँ पे, और इसलिए ऐसा इसलिए किया गया है ताकि भारत देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी बनी रहे। यूनिटी और इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए भारतीय संविधान में, इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर कहते थे कि इससे बढ़िया कोई संविधान हो ही नहीं सकता है, ठीक है। उसके बाद में आपको सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे यहाँ कि इंटीग्रेटेड जुडिशरी है। इंटीग्रेटेड जुडिशरी जब कहा जाएगा यहाँ पे तो इसका मतलब हो गया कि आपका सेंटर फिर स्टेट, ठीक है, और यहाँ पे ये लोकल बॉडी हो गया, तो यहाँ पे supreme court, high court, lower court, इसका जजमेंट इस पे इस पे अप्लाई होगा, इसका इस पे अप्लाई होगा, ये आपस में रिव्यू भी करते हैं अपने अपने जजमेंट को। तो यहाँ पे क्या है कि इंटीग्रेटेड जो है सो जुडिशियल सिस्टम है भारत देश में, जबकि यूएसए में हर एक स्टेट का अपना अलग लॉ है और जुडिशियल सिस्टम भी अलग है, तो काफ़ी ज़्यादा सिटीजन जो है सो वहाँ ड्यूअल सिटीजनशिप है, भारत देश में जो है सो आपको सिंगल सिटीजनशिप है। उसके बाद जो है सो आपको <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट आपका होगा यहाँ पे all India services. All India services मतलब कि जो है सो I S I P S जो सेंटर सेलेक्ट करती है और स्टेट को देती है, तो स्टेट के इसमें अपना सिलेक्शन का काम नहीं करता है, जो सेंटर जो कर देगा वही चलता है। इंटीग्रेटेड जो है सो ऑडिट मशीन, जैसे कैग जो है वह सेंटर और स्टेट को दोनों को देख रहा है। तो ये सारे क्या है, ये सब जो है सो ये आपको यूनिटरी मॉडल की तरफ शो कर रहे हैं, इसलिए हमारा जो है सो मोर यूनिटरी है as comparison to the federal system, ठीक है। उसके बाद में जैसे आपको <clears throat> और स्टेट लिस्ट में पार्लियामेंट जो है सो ताक झाँक करते रहता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है, तो इस चीज़ को भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका जो है सो आपको गवर्नर के अपॉइंटमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सो आपको गवर्नर के अपॉइंटमेंट भी एक बहुत ही बार बार जो है सो बहस का मुद्दा रहता है। उसके बाद जो है सो आपको <clears throat> इंटीग्रेटेड इलेक्शन, Election commission of India जैसे सेंट्रल और स्टेट दोनों का इलेक्शन करा रहा है यहाँ पे, इंटीग्रेटेड इलेक्शन हो गया। और उसके बाद में ऐसा आपको <clears throat> प्रेसिडेंट का वीटो पावर, पी लिखते हैं तो मतलब प्रेसिडेंट हो गया, वीटो पावर किस पे, स्टेट के बिल पे। और यह प्रेसिडेंट किसके हिसाब से काम कर रहा है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हिसाब से, मतलब सेंटर का वीटो पावर हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो अब ये जो है सो आपका ओवरऑल जो है सो यहाँ पे यूनिटरी और फेडरल के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया। अब हम लोग बात करेंगे आपको क्रिटिकल इवेल्युएशन करेंगे इंडियन फेडरल सिस्टम के बारे में, और फिर जो है सो इसको हम लोग, अ, वाइंड अप करेंगे मेरे ख्याल से, हाँ वाइंड अप कर देंगे इसको। तो चलिए हम लोग इसका क्रिटिकल इवेल्युएशन करके इसको वाइंड अप करते हैं। <clears throat> चलो भाई क्रिटिकल इवेल्युएशन किया जाए इसका। तो क्रिटिकल इवेल्युएशन की अगर आप बात कीजिएगा यहाँ पे, तो क्रिटिकल इवेल्युएशन में हम लोग देखेंगे आपका कि हमारे लिए यह मॉडल को क्यों लेके आया गया, ठीक है। यहाँ पे आपको <clears throat> ध्यान रखना पड़ेगा कि, आ, इसको हम लोग बोलते हैं क्वासी फेडरल। क्वासी फेडरल का मतलब होता है कि यह झूठा फेडरल है, इसलिए क्योंकि मोर यूनिटरी है, ज़्यादा यूनिटरी नेचर का है, इसलिए इसको कहा जाता है कि यह जो है सो एक तरह से क्वासी फेडरल है, ठीक है। तो अलग-अलग, अ, जो आपके राइटर्स हैं या जो है सो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, ये के सी वरे का कहना था, के सी वरे जो है सो के सी, ये जो है सो आपको के सी डब्ल्यू लिख देता हूँ कि के सी वरे का कहना था कि भाई जैसो ये आपका झूठा फेडरल है, क्योंकि जैसो, अ, बहुत ज़्यादा इसमें ये नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट आपका है यहाँ पे कि आपको के संथानन करके हैं, टू फैक्टर्स यहाँ पे रेस्पॉन्सिबल बता रहे हैं यूनिटरी बायस के लिए। एक तो आपको डोमिनेंस ऑफ द सेंटर का, दूसरा जैसे आपको <clears throat> emergence of the powerful planning commission. तो यहाँ पे के संथानन के एस लिख देते हैं हम लोग। तो इनका कहना है कि एक तो प्लानिंग कमीशन हर बात के लिए टांग अड़ा रहा है, इसलिए जैसे यहाँ पे यह यूनिटरी नेचर का समझ में आ रहा है। और दूसरा यहाँ पे आया उनका <clears throat> कि डोमिनेंस है यहाँ पर फाइनेंशियल स्फीयर में सेंटर का।
फाइनेंस में जो है सो क्योंकि पैसा सेंटर ही वसूल रहा है और वही जो है सो रीडिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, इसलिए जो है सो ऐसा समझ में आ रहा है कि नेक्स्ट आपका यहाँ पे है कि आपको <clears throat> आ, एक तरह से आ, जो है पॉल एप्लीबाई कहना है इनका कि एक्सट्रीमली फेडरल हो गया, तो यहाँ पे पी ए लिख देता हूँ मैं, जैसो एक्सट्रीम ई हम और फेडरल के लिए एफ लिख देते हैं कि पॉल एप्लीबाई का कहना था कि एक्सट्रीम फेडरल हो गया। और आइवर जेनी कहते हैं आपको कि आपको आइवर जेनी को आई जे लिख देते हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि ये पूछ देता है, आप लोग कोट करने के लिए आसान रहेगा, आई जे लिख देते हैं, ठीक है। कि आइवर जेनी कहना है कि federation with strong centre, तो यहाँ पे इनका कहना है कि फेडरेशन तो है लेकिन जो है सो यहाँ पे सेंटर स्ट्रॉन्ग है या सेंट्रलाइज टेंडेंसी है, इसके बारे में यहाँ पे बात किया गया है। लेकिन अंबेडकर जी का कहना है कि जो हमारा फेडरलिस्ट सिस्टम है, एक तरह से कहा जाए तो हमारे हिसाब से या इंडिया के हिसाब से इसको बनाया गया है, और हम लोग जो है सो अपने क्योंकि उस टाइम के जो सिचुएशन था उसके हिसाब से यह सही था, क्योंकि हम लोग स्टेट को जो है सो मिला करके बनाया गया था, स्टेट इंडिपेंडेंट होना चाह रहे थे और हम लोग पाकिस्तान ऑलरेडी बन चुका था टूट करके, तो हम लोग नहीं चाह रहे थे कि यूएसए जैसा कोई सिस्टम लेके आए ताकि हमें नुकसान हो, ठीक है। उसके बाद 1994 में सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे कहा कि आपको जैसे फेडरलिज्म बेसिक फीचर हो गया, तो एस आर बम्बई केस हो गया या बम्बई केस 1994 में, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। यह जो आपको 1994 का बम्बई केस हो गया, तो यहाँ पे फेडरलिज्म को बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट मानता है कौन, सुप्रीम कोर्ट। तो यहाँ पे ये जो है सो आपको एक क्रिटिकल इवेल्युएशन है कि आखिर में किसने क्या कहा और उससे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, उसके बारे में अगर हम लोग देखते हैं तो <clears throat> federalism के बारे में अगर हम और ज़्यादा इसमें अगर थोड़ा सा देखें तो आपको आ, बाकी जो है सो स्टेट को पावर दिया गया, अपना स्फेयर में काम कर रहा है। लेकिन अब यहाँ पे दिक्कत आती है कि आ, जो आपका एक वर्ड आता है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, जो कि अभी रिसेंट में नीति आयोग बहुत ज़्यादा पॉपुलराइज किया उसको, या सेंटर स्टेट के बीच में रिलेशन, स्टेट स्टेट के बीच में रिलेशन, तो उसमें जो है सो ये चीज़ें स्पष्ट झलकती हैं कि जैसे अभी हम लोगों ने देखा आपको कहाँ कि नागालैंड में, असम में, मिजोरम में, मणिपुर में, और उसके बाद में स्टेट और सेंटर के बीच में बराबर झगड़ा चलते रहता है। तो यहाँ पे स्टेट सेंटर को ज़्यादा पावर देने के कारण जो है सो आपको स्टेट थोड़ा ठगा हुआ महसूस करते हैं, लेकिन भारत की यूनिटी और इंटीग्रिटी के लिए यह व्यवस्था बहुत सही था। धन्यवाद इस चैप्टर को हमें पढ़ाने के लिए। अच्छा लगता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।